दोस्तों, एक बार फिर से भारतीय वैज्ञानिकों ने और भारतीय तकनीक ने पूरी दुनिया के अंदर झंडे गाड़ दिए हैं, क्योंकि भारतीय हथियार अपने श्रेणी के दुनिया भर के सारे हथियारों से बेहतर निकला है। दरअसल आप सभी को पता होगा कि वेस्टर्न मीडिया हो या फिर भारत के ही कुछ लोग हों, भारत के डिफेंस क्षेत्र की काफ़ी ज़्यादा आलोचना करते हैं और उनको ऐसा लगता है कि भारतीय वैज्ञानिक कोई भी हथियार अपने दम पर बना नहीं सकते हैं। अब वहीं पर यदि हम बात करें तो हमारा स्वदेशी फाइटर जेट तेजस mk 2 काफ़ी ज़्यादा डिले हो चुका है और इसकी आलोचना भी काफ़ी ज़्यादा हुई है। परंतु यदि सब कुछ सही रहा तो अगले साल आप सभी को यह फाइटर जेट देखने को मिल जाएगा, क्योंकि अगले साल इसका रोल आउट होना है। अब दोस्तों, तेजस mk 2 को लेकर एक ऐसी खबर सामने आई है जिससे तेजस mk 2 की श्रेणी वाले सारे फाइटर जेट तेजस mk 2 से पीछे पिछड़ चुके हैं। दरअसल यदि हम बीबीआर मिसाइल की बात करें तो हमारा केवल तेजस mk 2 ही चार दशमलव पांचवीं पीढ़ी का सिंगल इंजन वाला वह फाइटर जेट है जो कि अकेले ही आठ वीवीआर मिसाइलें कैरी कर सकता है। वीवीआर मिसाइल को आसान भाषा में आप ऐसे समझ सकते हो कि वो मिसाइल जो कि सैंतीस किलोमीटर से ज्यादा दूरी में हमला कर सकती है, उसे ही वीवीआर मिसाइलें करते हैं। तेजस के कॉम्पिटिटर की बात करें तो F sixteen छह मिसाइलें ही ले जा सकता है वीवीआर, और मिराज भी छह मिसाइलें ले जाता है, जबकि ग्रिपेन ई सात मीटियोर मिसाइलें एक साथ ले जा सकता है, जबकि हमारा तेजस एक साथ आठ वीवीआर मिसाइलें ले जाएगा। यानी तेजस फाइटर जेट भारतीय वायुसेना की आक्रामक क्षमताओं को बढ़ाने के लिए और दुश्मन के ऊपर पहले हमला करने के लिए भारत के लिए क्रांतिकारी फाइटर जेट साबित होगा, क्योंकि वीवीआर मिसाइल से दुश्मन के फाइटर जेटों को बहुत दूरी से उड़ाना तेजस के लिए काफी ज्यादा आसान हो जाएगा। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।